आज हम बनाने वाले हैं एक नए तरीके से उड़द की दाल की खिचड़ी। वैसे तो खिचड़ी बनाना सभी को आता है और लोग बनाकर खाते भी हैं, लेकिन आज हम जिस तरीके से खिचड़ी बनाने वाले हैं, वह खिचड़ी मुँह में जाते ही घुल जाएँगे और यह खिचड़ी चाहे बच्चे हों या बड़े, सभी बड़े शौक से खाएँगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है, आप अपने घर बहुत ही आसानी से बनाकर खा सकते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं खिचड़ी बनाना। खिचड़ी बनाने के लिए हमने यहाँ पर आधा कप उड़द की दाल लिया है और आधा कप चावल, दोनों की मात्रा हमने बराबर लिया है। यहाँ पर हमने एक बड़ा बाउल लिया है। अब इसी बाउल में हम उड़द की दाल और चावल को डाल देते हैं। अब दाल चावल को हम पानी से साफ करेंगे। दाल और चावल को हम इसी तरीके से दो तीन बार पानी से साफ करेंगे, जिससे इसमें से धूल मिट्टी और चावल में लगे पाउडर निकल जाएँ। हम इसे भिगोएँगे नहीं, केवल पानी से साफ करके खिचड़ी बनाएँगे। दाल और चावल को हमने दो से तीन पानी से अच्छे से साफ कर लिया है। खिचड़ी बनाने के लिए हमने गैस पर कुकर रख दिया है। अब गैस को ऑन करेंगे। कुकर में हम दाल चावल को डाल देते हैं। और यहाँ पर हमने एक कटा हुआ आलू लिया है और एक कटा हुआ गाजर। आलू और गाजर को हम कुकर में डाल देते हैं। अब इसमें हम डालेंगे तीन कप पानी। अगर आप खिचड़ी ज़्यादा गीला पसंद करते हैं तो पानी आप और बढ़ा सकते हैं। अब इसमें हम डाल देते हैं एक छोटी चम्मच नमक स्वाद के अनुसार। सारे चीज़ों को हम मिला लेते हैं। अब कुकर के ऊपर ढक्कन लगाकर हम इसे चार सीटी आने तक पकाएँगे और गैस को हम मीडियम में कर देते हैं। कुकर में चार सीटी बज चुके हैं। अब कुकर को हम गैस से उतार कर नीचे रख देते हैं, जिससे कुकर ठंडे हो जाएँ। जब तक कुकर ठंडे हो रहे हैं तब तक के लिए हम मसाले तैयार करेंगे। अब कढ़ाई में डाल देते हैं एक चम्मच देसी घी और घी को गर्म होने देते हैं। घी गर्म हो चुके हैं। यहाँ पर हमने एक छोटी चम्मच जीरा लिया है, एक चौथाई छोटी चम्मच हींग और एक तेज पत्ता। तीनों चीज़ों को हम कढ़ाई में डालकर भून लेते हैं। जीरा को हम बराबर चलाते हुए भूनेंगे। जीरा, हींग, तेजपत्ता हमारे भुन गए हैं। अब इसमें डालेंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को जीरा में मिलाते हुए सुनहरे कलर में भूनेंगे। इसे हम बराबर चलाते रहेंगे जिससे प्याज हमारे जल्दी से भुन जाएँ और ये जले ना।
यहाँ पर हमने एक हरी मिर्च दो भागों में काट कर लिया है। इसको भी हम डालकर प्याज के साथ भून लेते हैं। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो आप हरी मिर्च और डाल सकते हैं। ये प्याज सुनहरे कलर में भुन चुके हैं। अब इसमें डालेंगे एक कटा हुआ टमाटर। टमाटर को प्याज में मिला लेते हैं। अब इसमें डालेंगे सूखे मसाले, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर। अब मसाले को टमाटर और प्याज में मिलाते हुए भुनेंगे। हमने इसमें गरम मसाला नहीं डाला है, लेकिन अगर आप चाहें तो अपने मनपसंद मसाले और डाल सकते हैं। इसी में हम एक छोटी चम्मच नमक डाल देते हैं स्वाद के अनुसार। मसाले में हम ज़्यादा नमक नहीं डालेंगे। एक चम्मच नमक हमने खिचड़ी में डाला था और एक छोटी चम्मच नमक हमने मसाले में डाल दिया है। इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देते हैं। इसे हम बराबर चलाते हुए अच्छे से भून लेते हैं, जिससे टमाटर हमारे गल जाएँ। टमाटर हमारे गल चुके हैं। अब इसमें हम डालेंगे आधा कप हरी मटर। हरी मटर को हम मसाले में अच्छे से मिला लेते हैं, जिससे मसाले मटर में पूरी तरह लिपट जाएँ। गैस को हमने धीम किया है। धीमी आंच पर हम मसाले को भून रहे हैं। अब इसमें हम थोड़ा पानी और डालकर मिला लेते हैं। अब मसाले को ढककर धीमी आंच पर पाँच मिनट तक पकाएँगे, जिससे मटर और मसाले दोनों पक जाएँ। अब पाँच मिनट के बाद हम ढक्कन हटाकर मसाले को चेक कर लेते हैं। मटर और मसाले हमारे दोनों पक गए हैं। अब इसमें हम खिचड़ी को मिलाएँगे। यहाँ पर कुकर हमारे एकदम ठंडे हो गए हैं। इसका प्रेशर निकल चुका है। अब कुकर का ढक्कन हम खोल देते हैं। इसमें दाल और चावल सब्ज़ी पक चुके हैं। अब सारे खिचड़ी को हम कढ़ाई में डाल देते हैं। अब मसाले में सारे खिचड़ी को हम अच्छे से मिला लेते हैं। इसे हमें पकाना नहीं है, क्योंकि खिचड़ी और मसाले दोनों पके हुए हैं। इसलिए हम मसाले में खिचड़ी केवल अच्छे से मिलाएँगे। गैस को हमने एकदम धीमा किया है। मसाले और खिचड़ी हमने अच्छे से मिला लिया है। खिचड़ी हमारी पूरी तरह से बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं और इसमें हम थोड़ा धनिया पत्ती डालकर मिला लेते हैं। अब खिचड़ी को हम इस बाउल में निकाल कर आपको दिखाते हैं।
इसके ऊपर से हम थोड़ा सा देसी घी डाल देते हैं। इससे खिचड़ी का टेस्ट बहुत ही अच्छा बनता है। अगर आप इस तरीके से खिचड़ी बनाएँ तो उसमें देसी घी ज़रूर डालें। इससे खिचड़ी का टेस्ट और बढ़ जाता है। थोड़े धनिया पत्ती से गार्निश कर देते हैं। आप देख सकते हैं खिचड़ी हमारी कितनी अच्छी तरीके से बनकर तैयार हुई है। तो आप भी इस तरीके से अपने घर पर खिचड़ी ज़रूर बनाएँ। यह खिचड़ी आप हर मौसम में बना सकते हैं और यह खिचड़ी स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक है। इसे बच्चे या बड़े सभी खा सकते हैं।